Audio Jungle.
Subscribe करें b news को और बेल आइकन दबाएं।
कैमूर भारत प्रांत के बिहार राज्य का एक जिला है। यहाँ का प्रशासनिक मुख्यालय भभुआ है। एक पर्वत और कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य यहाँ के प्रमुख पर्यटन स्थलों में से है। इसके अलावा रामगढ़, दुरौली, चैनपुर, भगवानपुर, भभुआ, विद्यानाथ और मुंडेश्वरी स्टोन मंदिर आदि भी यहाँ के प्रमुख पर्यटन स्थल है। दो चट्टानों पर हुई चित्रकारी कैमूर की एक बड़ी खोज है। इन चित्रों का संबंध मेसोलिथिक काल से है। माना जाता है कि यह चित्रकारी 5000 ईसा पूर्व से 2500 ईसा पूर्व के समय की है। इनमें से कई चित्र जानवरों के बने हुए हैं। इसका जिला मुख्यालय भभुआ है। कर्मनाशा और दुर्गावती यहाँ की दो प्रमुख नदियाँ हैं। ऐतिहासिक दृष्टि से भी यह स्थान काफी महत्वपूर्ण माना जाता है। कैमूर जिला बिहार के बक्सर जिला एवं उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जिला के उत्तर, झारखंड के गढ़वा जिले के दक्षिण, उत्तर प्रदेश के चंदौली एवं मिर्जापुर जिले के पश्चिम और बिहार के रोहतास जिले के पूर्व से घिरा हुआ है। पूर्व में यह रोहतास जिला का खंड था। इतिहास काफी प्राचीन और रुचिकर है। यह जिला छठी शताब्दी ईसा पूर्व से पांचवी शताब्दी तक शक्तिशाली मगध साम्राज्य का हिस्सा था। सातवीं शताब्दी में कैमूर कन्नौज के शासक हर्षवर्धन के अधीन आ गया। सीमाक इतिहासकार के अनुसार इस क्षेत्र पर शासन करने वाले प्रथम शासक पाल वंश के थे। उसके बाद चंदौली का यहाँ शासन रहा और बारहवीं शताब्दी में ताराचंदी ने कैमूर जिले पर राज किया। अत यह क्षेत्र कई शासक वंशों के अधीन रहा। आकर्षण प्रशासनिक मुख्यालय भभुआ में देखा जा सकता है, जहां आपको सब कुछ हरा ही नजर आएगा। गुलाबी शहर के नाम से प्रख्यात जयपुर की तरह ही भभुआ को हरा शहर यानी ग्रीन सिटी के रूप में पहचान मिल चुकी है। तीन चैनपुर संपादित करें। भभुआ मुख्यालय के पश्चिम से 11 किलोमीटर की दूरी पर चैनपुर स्थित है। यहाँ बख्तियार खान का स्मारक है। कहा जाता है कि बख्तियार खान का विवाह शेरशाह की पुत्री से हुआ था। चैनपुर स्थित किले का निर्माण सूरी अथवा अकबर काल के दौरान हुआ था। इसके अतिरिक्त यहाँ हरसू ब्रह्म नाम का एक प्रसिद्ध हिंदू मंदिर भी है। कहा जाता है कि राजा शालीवाहन के पुजारी हर्षु पांडे ने अपने घर की रक्षा में इसी जगह पर अपने प्राण गंवाए थे। भगवानपुर पर्वत के समीप स्थित भगवानपुर भभुआ के दक्षिण से 11 किलोमीटर की दूरी पर है। कहा जाता है कि यह स्थान चंद्रसेन सारन सिंह की शक्ति का केंद्र हुआ करता था। राजा शालिवाहन ने इस क्षेत्र को शेर सिंह से जीत लिया था, लेकिन बाद में अकबर के शासनकाल के दौरान उन्होंने इस क्षेत्र पर पुनः विजय प्राप्त कर ली थी।
इसी से सटे लगभग पाँच किलोमीटर की दूरी पे टेकरा गांव है जो अद्भुत छवि झलकता है। रामगढ़ संपापुरी मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। इस मंदिर का निर्माण एक ऊंचे पर्वत पर समुद्र तल से लगभग 600 फीट की ऊंचाई पर किया गया है। यहाँ से कुछ पुरातत्वीय अभिलेख भी प्राप्त हुए थे, जिनका काफी महत्व माना जाता है। यह काफी प्राचीन मंदिर है। इस मंदिर का निर्माण लगभग 635 में किया गया था। अधौरा से समुद्र तल से 2000 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। अधौरा भभुआ से अट्ठावन किलोमीटर की दूरी पर है। पर्वतों और जंगलों से घिरे इस स्थल की खूबसूरती देखने लायक है। यही कारण है कि काफी संख्या में पर्यटक यहाँ आना पसंद करते हैं। बैजनाथ गांव रामगढ़ खंड मुख्यालय के दक्षिण से लगभग 9 किलोमीटर की दूरी पर है। यहाँ पर एक अति प्राचीन शिव मंदिर है। इस मंदिर का निर्माण प्रतिहार वंश ने करवाया था। इस मंदिर में कई प्राचीन सिक्के और अनेक महत्वपूर्ण वस्तुएं मौजूद है। बैजनाथ में स्थित शिव मंदिर का शिखर एक शिला को तराश कर बनाया गया है। मुंडेश्वरी मुंडेश्वरी मंदिर कैमूर जिले के रामगढ़ में स्थित है। कहा जाता है कि यह मंदिर 636 से ही अस्तित्व में है। यह मंदिर गुप्त काल की वास्तुशैली का अनोखा उदाहरण है। औली गांव रामगढ़ के उत्तर पूर्व से लगभग 8 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह बहुत ही खूबसूरत स्थान है। दुर्रौली गांव में दो प्राचीन मंदिर है।